गुद्मानिंग इस्टुडेंट महत्मा गांधी पॉलिटेकनिक में आप सभी का स्वागत है सर्वेइंग की क्लास आज हम लोग कुछ अब्जेक्टि कोश्चन देखेंगे क्योंकि अभी तक हम लोगों ने कमपास में आदे से ज़्यादा स्लेवर्स को कबर अप कर लिया है बच्चों हम लोग जो है सर्वेइंग की क्लास में अभी तक हम लोगों ने प्रिजमेटिक कमपास के बारे में देखा हो उसके उसके असर उसमें जो है क्या क्या होता है नीडिल के बारे में उसके ग्रिजुएड़ेट ड्रिंग के बारे में बॉक्स के बारे में एगट कैप के बारे में ये सारी तमाम चीजें हम लोगों ने इसको देखा समझा अब आज हम लोग उसी पर फिर प्रिजमेटिक पास के आगे हम लोगों ने मेरेडियन पड़ा, मेरेडियन में भी तीन प्रकार की, true meridian, magnetic meridian, arbitrary meridian हम लोगों ने तीनों को समझा था, आज हम लोग जो है, bearing फिर उसके बाद देखा था, bearing में हम लोगों ने true bearing, magnetic bearing और arbitrary bearing, इसके बाद हम लोगों ने देखा था कि आपका WCB, whole circle देखा यहां तक बच्चों आप ही तक जहां तक हुआ अब उसके अकार्डिंग हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन कॉश्चन आ सकता है फिर उसके बाद हमारा बैक बेरिंग और फोर बेरिंग रह जाएगा जो बत्चों देख ड़ी क्लास का है वो खतब निधा फिर फिर यह यूनित खतम हो जाए हुरम सकते हैं और यह इसमें से देखते हैं पहले यह कोशिचन दे रहा है प्रिमेटिक से इनका सिम्धाला कंपाज कंद सेथैं एस आहे कारते हैं चक्क्रमण या माला रेखा का मतलब आप आप लोग देखी रहे हैं चक्रमर यानि किसी भी छैत्र का एक गुलाई के रूप में माल लिजे यह A ुपॉΙंट है यहां से आप सुरु किये सर्वे C ौंइंट गय द से ब्याहिए कि चुना ई से आप आणा आप यहां से शुरू किये और एगल बीची द्रीग लेकिन यहां वापस नहीं आये तो ऐसे विदी को मला रेखन कहते हैं यांने कि एक मुझ के तरीके हम लोग भूंगते चलते तो बच्चों ऐसे इस बिजी को हम लोग माला रेखन या चक्रमण कहते हैं तो हमेसा याद रखिएगा ये चक्रमण या सर्वेश्चन जो है कमपास सर्वेइंग का प्रिंसिपल है जैसे हम लोगों ने चैन सर्वेइंग में क्या देखा था चैन सर्वेइंग में हम लोगों ने देखा था कि वोल टू पार्ट देखा था और किसी दो बिंदों के एकार्डिंग ही हम तीसरा नए बिंदों को निर्धार करते थे तो वो चैन का प्रिंसिपल था ये कमपास का बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग दोनों का सिद्धान को याद रखे रहिएगा बहुत टफ नहीं है कि दम्याद हो जाएगा आप लोगों को चलिए दूसरा कोशन आते हैं दिये गए या मुत्तर के संदब में रेखाओं के लिशा क्या कहलाती है हमने आपको बताया था कोई भी या मुत्तर मान लिजिए कि ट्रू मेरेडियन है अब इससे अगर आपने किसी देखा का कोण मापात इसको क्या बोलते थे ट्रू बेरिंग। बत्चों अब गर माली यहीं मेंगनेटिक मेरेडियन होता तो इसको क्या कहलाता Magnetic Bearing कहलाता यानि कि Meridian से किसी देखा का बना कोड क्या कहलाएगा Bearing होगा वो चाहे True Bearing हो चाहे Magnetic Bearing हो चाहे Arbitrary Bearing हो तो बच्चों यहाँ पर इसका तही जवाब होगा Bearing कहलाता है यानि दिकमान और आपको हमेशा जाद रखिएगा जो हमारा Meridian होता है उसकी हिंदी बोलते हैं या मिर्तर यह दिखा या मिर्तर तो इसमें Confuse मत लिएगा चलिए अब आते हैं सर्वेशनल प्रयोग होने वाले या मिर्तर की संख्या आपको हमने पहले ही बताया था एक होता है आपका True Meridian Magnetic Meridian और एक होता है arbitrary एच्छी यह तीनों आपका होता है तो इसमें कितने प्रकार हो गए यह तीन प्रकार के हो गए तो बत्तो हम लोग सर्वेशनल प्रयोग होने वाले या मुत्तर की संख्या कितनी हो गए तीन तो तीन यह question आपका most important है याद हो गया होगा आप लोगों को अब आते हैं सत्या मुत्तर तथा रेखा के बीच बना 36 कोड कहलाता है अब देखिए यहां पर अभी तक हम लोगो को देख्मान कहते थे हो चाए true हो चाए magnetic हो अब यहां पर question पूचा है Satya Mediter से तथा रेखा के बीच बना कोड सत्य अम होत्तर से अगर रेखा के बीच बना कोड कर कहलेगा क्या true bearing true bearing यहां पर लिखा भी है आपका true bearing true bearing यह देखें true bearing है तो बच्चों यह भी question बहुत important है, आप तो चार question याद होगे, पहला question क्या था, principle of compass surveying जो traversing पे था, दूसरा क्या था, कि the direction of a line relative to a given meridian is called, यानि कि या मुत्तर से किसी रेखा का मापा गया, किसी रेखा का से मापा गया कूर क्या कहलाता था, bearing कहलाता था, अब उसके बाद आ विच्छल में प्रयोग होने वाले, या मुत्तर की संख्या तीनों बता दिये, true bearing, magnetic bearing, arbitrary bearing, अब आते हैं, सत्या मुत्तर के रेखा के बीच बना, सत्य दिखमान, अगर यही कहता है, चुम्बकी या मुत्तर से बना रेखा कोंड क्या कहलाएगा, तो चुम्बकी या मुत्तर से बना जो है, कोंड क्या कहलाएगा, एच्छी bearing, तो बच्चों यही आप समझे, arbitrary bearing, इसको इंगले बोलेंगे, तो यह बहुत आसान है, बहुत कटिन नहीं है, आपको याद करना है, बस यही है कि bearing और मेरेडियन में आप confused नहीं, अब आते हैं, हम लोग देखते हैं कि वा अब आपको इस चुम्बकी सुई आपने किया, उसका दिसा लेकिन उन्होंने खोड़ी जी गल्ती दिखा दी, यहां से बना, यह हम क्या कहलाएंगे इसको, चुम्बकी सुई द्वारा एकदम सतंतरता पूर्वक छोड़ दीजे, तो यह जो दिसा बताएगी इसको क्या ब meridian, अब यहां से किसी कोण का, अगर किसी रेखा का कोण ना पे, इस magnetic या मुत्तर से, आपको यह color change कर दे रहे हैं, इस magnetic या मुत्तर से, इस रेखा का कोण ना पेंगे, तो इसको क्या कहलाएंगे, magnetic bearing, bearing, समझ गए होंगे, आप लोग, magnetic bearing और true bearing, तो बच्चों यह आप लोगों का, क्या कहते हैं, bearing हो गया, कि, चुम्बकी, सुई, सुदंतर्दा, पूलवक लट किती हुई, क्या परदसित कराती है, तो चुम्बकी या मुत्तर कहलाती है, जिसको magnetic meridian कहलाता है, लेकिन, अ लिए आपका जो दिखाए, या नहीं कि जिसकी आउचेंजों को क्या बोलेगे, सक्टे दिक, सक्ति, या मुत्दर, चली, अब आता है, चुम्बकी या मुत्तर कहलाता है, बियरिंग कहलाता है, आप लोग, ध्यान दीजेगए, अब यहां पर आता है, यह वास्तविक्त प की दिखबात हैं हमने आपको बताना भूल गए थे आप यह मान लिजे कि कोई यह true meridian है यह true meridian है और magnetic meridian है मान लिजे कि यह true meridian है और magnetic meridian है कोई देखा है तो बच्चों आप लोग को यह question देख रहा है वास्तवी कि यह मुस्तर के बीच में बना अब यह true meridian, magnetic meridian, true meridian, magnetic meridian के बीच के बना कौन क्या कहलाता है, magnetic declaration, यानि चुम्बकी अदिक पाथ, magnetic declaration, यहाँ पर यह देखिए आपका magnetic declaration है, यह भी question बहुत important है, आथकता है, जो है, और यहाँ पर देखिए, चुम्बकी जुकाओ क्या होता है, इस्थान इस्थान के चेंज होता है, यह भी आप लोग समझ लीजेगा, कि हर समय चुम्बकी का सत्य नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ सत्य दिक्मान का ही दिशा सत्य रहता, यानि वो बदलता नहीं है, अज़र देखिए, यहाँ पर आज दिखा है, अभी सारी होते हैं, और इस चीशे धुरू करते है यहां पर आते हैं, हमारा जो है, आपका जब सर्विच्छन किया जाने वाला छेतर बड़ा हो, तथा उच प्रशित्ता की अवशक्ता ना हो, तभी जो हैं लोग अपास करते हैं, कमपास कभी भी एक्वारेट एक्वारेट हमारा मेजर्मेंट नहीं करता है, क्योंकि इसमे प्रभावित हो जाते हैं, जिसकी वज़ा से थोड़ा सा उसमें परिसुद्धता नहीं आ पाती है, तो यह हमारा कुछ कोश्चन था आपका बच्चों, बहुत इंप्वारेटन था, आप लोग आज हम लोगों ने देखा, एक, दो, ती, चार, पांट, शे, तार, तार, न इतना ही कोश्चन में आगर रोज आपको अब्जेक्टिव बताऊंगा, तो भी आपके लिए पर्याप्त है, तो ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाते हैं, अब्जेक्टिव के लिए, इसके बाद का जो क्लास होगा बच्चों, वो हम लोग जो है, बीए, पोर बेरि